गांव में स्ट्रीट लाइट लगवाई, ड्रेनेज लाइन डलवाई, फिर रोड बनवाए। जनता की मांग यही है बिजली, पानी और राशन की।
सोहराब से दो चार बार कर चुका है, कर देंगे यूँ के कोई नहीं करता। पता नगर निगम करेगी, हम क्या करें यूँ।
बहुत काम हुए हैं, मतलब सोहराब भाई ने बहुत करा, काम करवाए हैं, बहुत ज़्यादा। मतलब
जैसे मजदूर काम करता है उस तरीके से इन्होंने मतलब कहने का हाथ में पाइप लेके और पूरी कॉलोनी सैनिटाइज करी है।
लंबी जद्दोजहद के बाद मध्य प्रदेश में हो रहे पंचायत चुनाव का दौर इन दिनों शबाब पर है। इसी को लेकर पार्टियों ने चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है। तो पंचायत चुनाव की बात में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी पंचायत के बारे में। जी हां, बांक पंचायत मध्य प्रदेश की बीस हजार मतदाताओं वाली सबसे बड़ी पंचायत है। वहीं बांक पंचायत इंदौर जनपद का भी वार्ड है। ये पंचायत मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है, आदर्श पंचायत है। मध्य प्रदेश में इससे बड़ी पंचायत नहीं है और यहाँ पर कांग्रेस से जुड़े सोहराब पटेल का पच्चीस वर्षों से कब्जा है। तो वहीं इस बार असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एम I am ने यहां उम्मीदवार खड़ा करके चुनाव में त्रिकोणीय मुकाबला कर दिया है। पंचायत के बारे में ज्यादा न बताते हुए हम आपको सीधे दिखाते हैं बांक पंचायत की ग्राउंड रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं रेड नाइन न्यूज़ में आपके साथ में वैष्णवी। चुनावी दौर में हम रुख करते हैं अब ग्राम पंचायत का, और ग्राम पंचायत में हम पहुंच चुके हैं बांक पंचायत में। जी हां, बांक पंचायत मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी पंचायत है और यहां बीस हज़ार मतदाता है। आपको ये भी बता दें कि सोहराब पटेल का यहाँ पर पच्चीस बरस से कब्जा है। तो आइए जानते हैं उनके कार्य के बारे में, किस तरीके से उन्होंने कार्य किए हैं, क्या लोग उनके कार्यों से कितने खुश हैं और कौन संतुष्ट है, कौन असंतुष्ट है। तो चलिए जानते हैं।
हम यहाँ हमारे परदादा भी, परदादा के परदादा भी यहाँ से गुजर गए। चौथी चौथी या पांचवी पीढ़ी है, कम से कम पाँच दशक पहले से रह रहे हैं यहाँ।
यहाँ के पूर्व में सरपंच सोहराब पटेल जी रहे हैं। तो क्या विकास कार्य हुए हैं यहाँ पर?
हाँ हाँ, हर बार में हर बार विशेष वो कार्य करवाए उनने। गांव में स्ट्रीट लाइट लगवाई, ड्रेनेज लाइन डलवाई, फिर रोड बनवाए, क्या फिर पानी की व्यवस्था करी टंकी की, और अब चुनाव हो रहे हैं, अब जो जनता मांग करेगी उस हिसाब से उनकी पूर्ति करेंगे।
जनता की सबसे ज़्यादा क्या मांग है अभी?
जनता की मांग यही है बिजली, पानी और राशन की।
बिजली आती है यहाँ पे डेली?
आ, बराबर आती है, पानी भी बराबर आता है।
और पानी? और क्या क्या चीज़ें नहीं उन्होंने बनवाई है बच्चों के लिए?
रो
और जो योजना निकलती गवर्नमेंट योजना, जैसे आयुष्मान कार्ड योजना, ये सारी चीज़ें, तो उनके उनसे अवगत करवाया है?
हाँ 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 करवाया करवाया हाँ।
करवाया जी। और कोरोना के समय में उन्होंने क्या कार्य किए हैं?
कि कोरोना में सब भाइयों से मिल के गेहूँ इकट्ठे करे, पिसवाए और फिर गरीबों में तकसीम करे।
जी,
हाँ, और गरीबों की खूब मदद करी उनने।
बहुत साल से मिला।
बहुत साल से।
हम्म।
तो क्या विकास कार्य हुए हैं और कौन सी ऐसी शिकायतें जो आप करना चाहते हैं? कौन से कार्य आपकी गली में नहीं हुए हैं? कौन सी गली है ये?
ये गली नौ नंबर है देखिए।
नौ नंबर।
हम्म।
हाँ, तो कौन से कार्य इसमें अभी बाकी है?
बाकी तो क्या, ये सभी बाकी है अभी तो।
रोड वगैरह जो नहीं बनी है, तो इन सब के बारे में आपने कितनी बार शिकायत की है?
रोड ये सब टूट गया सब। दो चार बार कर चुका, सोराब से दो चार बार कर चुका है, कर दूंगा यूँ के कोई नहीं करता वो।
आते हैं यहाँ पे वो?
आता वो देखता चल जाता, वो तो नगर निगम करेगी, हम क्या करें यूँ के।
अच्छा, और स्कूल वगैरह जो बने उसके बारे में क्या कहेंगे?
हाँ हाँ,
स्कूल अच्छे से चल रहे हैं सब?
अच्छे अच्छे चल रहे हैं स्कूल तो चल रही, पर ऐसी चल रही है अभी मद्दी, कोई खास नहीं चल रही।
हाँ
अरे हमको तो बहुत समय हो गया, मतलब छोटे से बड़े यहीं हुए हैं, मतलब
हाँ, तो तब से लेके अब तक में क्या-क्या विकास कार्य हुए हैं, क्या-क्या डेवलपमेंट यहाँ पर हुआ है?
बहुत काम हुए हैं, मतलब सोहराब भाई ने बहुत करा वो काम करवाए हैं बहुत ज़्यादा। मतलब इन समय सीमेंट कंक्रीट रोड बनवाया, लाइन डलवाई है, पाइप लाइन डलवाई है और टंकी का निर्माण करवाया,
हाँ,
टंकी का निर्माण चल रहा है,
स्कूल का निर्माण करवाया और कूड़
जो भी योजना रहती है सरकार की उससे अवगत कराते हैं?
हाँ अवगत कराते हैं ना, सब देखते हैं सब काम को, मतलब
हाँ,
बताते हैं उसमें सब कुछ
वो सब दूर बताते हैं सबको।
और शिक्षा, स्वच्छता, इन सबको लेकर?
हाँ सब मतलब बच्चों का मतलब देखभाल भी करते हैं मतलब।
सब कुछ बदल दिया उन्होंने मैडम जी।
हाँ,
अभी पानी की टंकी बन रही, लाइट, ड्रेनेज, अपने ये रोड वगैरह गली गली के रोड बना दिए। कोरोना में बहुत काम करा उन्होंने और सारे लोग उनको चाहते हैं बिल्कुल।
कोई ऐसा काम जो करवाना चाहते हैं और वो हो ना रहा हो?
नहीं नहीं, अभी तो सब कोशिश में लगे हुए हैं और शौचालय बनवा दिए, करवा दिए सब।
हाँ, निवास करते हैं आप पंचायत?
मैं ग्रीन पार्क में रहता हूँ और मेरे को पंद्रह साल हो गए हैं।
हाँ, कितने समय से? हाँ, क्या कहेंगे आप पूर्व सरपंच के कार्य को लेकर?
सरपंच साहब के जितने भी काम हैं सब हमको बहुत अच्छे लगे हैं।
हम्म। हाँ।
दूसरी बात क्या है कि विकास पे ये ज़्यादा ध्यान देते हैं।
हाँ।
आज मतलब कहने का कोरोना काल के अंदर पूरी कॉलोनी ये खुद ट्रैक्टर लेके और सैनिटाइज करते हुए हमने इनको देखा है। और जैसे मजदूर काम करता है उस तरीके से इन्होंने मतलब कहने का हाथ में पाइप लेके और पूरी कॉलोनी सैनिटाइज करी है, हमारे सामने की बात।
हाँ।
दूसरी बात, ग्रीन पार्क के अंदर टोटल स्ट्रीट लाइट सोराब भाई ने लगवाई है और गली गली के रोड सोराब भाई ने बनवाए। आप अभी भी जाके देख सकते हैं कई गलियों के कोने कार्नल के ऊपर सोराब भाई के नाम के बोर्ड लगे हुए हैं। और ये क्या है, विकास पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। दूसरी बात क्या है, ये खुद मतलब कहने का किसी के भरोसे काम नहीं करते हैं, खुद खड़े रह के करवाते हैं। ये चीज़ आप लोग मतलब कहने का कंटिन्यू देखते आ रहे हैं और हम भी देख रहे हैं, ठीक है। और हम जानते हैं कि ये काम सोराब भाई कराते हैं और हम हम ये चाहते हैं कि हमको सरपंच मिले तो सोराब भाई सरीका ही मिले, जो आगे विकास में ध्यान दें, स्कूलों पे ध्यान दें।
पंचायत बांक के कचरा प्लांट पर आ गए, जहां पर पूरी पंचायत का कचरा इकट्ठा होता है। स्वच्छता में बहुत अच्छा काम इन्होंने किया है। आइए जानते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे प्रोसेस चलती है। जी
हाँ, ग्राम पंचायत बांक से सहेली अध्यक्ष, सहेली के अध्यक्ष हूँ समूह की मैं। और ये कचरा पूरे बांक पंचायत से आता है।
जी
प, कम से कम हमारी पांच गाड़ियाँ चल रही है और सियासा नावदा पंत वहाँ से भी कचरा हम लोग ले रहे हैं। और यहाँ पे कचरा मतलब छटता है, कम से कम दिन मतलब कचरा बेचने लायक दो सौ किलो हम छाटते हैं।
हाँ
हाँ, हमारी सहेली के समूह की महिलाओं छाटती है और इसको बेचने लायक इसी में से हम बजट निकाल के हमारी मजदूरी निकालते हैं हम।
हाँ।
और
कितने समय तक यहाँ पे रहता है, फिर आगे कहाँ जाता है, क्या होता
ये मतलब लेने वाले आते हैं, उन लोगों को हम बेचते हैं और हमारी मजदूरी निकालते हैं इसमें से।
है? जी।
और पंचायत को भी इसमें से मतलब ये हो रहा है बचत हो रही।
इस पर सौरभ पटेल जी क्या ध्यान देते हैं, क्या करवाया उन्होंने इसमें कार्य?
हाँ, मतलब आते हैं, हमारी मदद करते हैं, वो गाड़ी उनका भी मतलब मदद करते हैं, मतलब चलाने के लिए ड्राइवर उन मतलब उपस्थित करवाते हैं वो, मतलब उनका बहुत योगदान है इसमें।
हाँ, यहाँ पे आते जाते रहते हैं वो बता
आते हैं, मैं जब बुलाती हूँ जब भैया यहाँ पे आते हैं। और
और कुछ शिकायत है आपकी इसको लेकर कि इसमें और क्या अच्छा करना चाहिए?
इसमें हम मशीनें लगाना चाहते हैं जो इसको सफाई कर ले, मतलब इतनी मेहनत नहीं लगे हमारी, इसलिए मैंने भैया को बुलाया था और उनने मशीनें लगाने के मतलब जिला में आदेश दिया है कि हमको मशीनें लगाने का ये करें।
जी।
बांक पंचायत में काफी लोग सरपंच के कार्यों से बहुत खुश हैं तो कुछ असंतुष्ट भी हैं। कुछ लोग पंचायत में सड़क और कचरे की समस्या से परेशान हैं तो कहीं ड्रेनेज लाइन नहीं डली है, जिससे बारिश के दिनों में यहां काफी परेशानियों का सामना रहवासियों को करना पड़ता है। लोगों को उम्मीद है कि आने वाला सरपंच उनकी इन समस्याओं को पूरा करेगा, उनकी इन समस्याओं को हल करेगा। अब देखना ये होगा कि यहाँ कौन सरपंच के पद पर पदस्थ होता है। इसी के साथ इतना ही। बने रहिए रेड नाइन न्यूज पर और देखते रहिए चुनाव से जुड़ी हर अपडेट।